प्रदेश र प्रतिनिदी सभाको निर्बाचन को मेती गोशना भाई संगई जिलाबाट सिफारिस पहरा आउने नेताहरू काष्मंडव भित्रनेक्रम सुरू भायको छा। इस्तापित राजनित्तिक दल्मा केही शिर्ष नेताहरू को छेत्र भायक अन्ने छेत्रमा आकांची को संख्या निकेट हुलो छा। आफना नेत्रितोलाई रिजायर टिकट पाउने नेताहरू को रस्ता कसी सुरू भायको छा। एसरी जिल्लाबाट धमाधम सिफारिस भायका नेताहरू को सुचिमा केही गुर्णा नाइके र विवादास्पत अनुहार समेत देखिये का सन। write र अमालेले गोर्खा 2 को प्रतिनिदिश भासतामसद उमे+. नम्हें द्वार्वा चक्करी मिलन मनेने गुर्णा नायके मिलन गुरूँव सहीद तीन जना को नाम सिफारिस करे को सुच। चेतर नमर 2 चेतरिय समेतिको बैठतले गुरुण सै तीन जनाको नाम सिफारिस करेको हो नाम सिफारिस भायका तीन जना मद दे गुरुण ले नई टिकट पावने आकलन करेकोश गुन्डा नायके को रुपमाची निने मिलन बिगत मा पईशा असुली देखी बिभीन अबैद घतिविदी मा सम्लग्न रहदे आयका थी ठमेल चेत्र का डन का रुपमाची निने गुरूं एमाले नेता हरुशंग नजिक छन गुन्डा नायके चोरी र घहेटे को इनकाउंटर पची आत्येका डन हरुले पच्छिलो समय राजनितिक सम्रक्षेन मात्र होईना साम्षत नाय बन्ने चाहना दिखाऊन थाले काशन दिखाऊर चेत्र को बेवसाय मा कबजा जमाय का मनागे र चक्रे मिलन केही समय अगी का समकक्षी र फ्रतिश्प्रदी हुन इस सरी आपना समकक्षी को राजनितिक फटक का कारण चीडिये का चक्रे मिलनले आगामी निर्भाचन मा टिकट पाउना मनी र मसल दोबई प्रयोक गरने देखिन चाह उनले अबईद संपति तथा अबईद हतियार को मुद्दा समेत खेपे का थिए उता बिर्याटनगर मा रहेरा गुंडागर्दी करदई अखुद संपति कमाय का पर्शु राम बसनित को नाम मोरंग चेत्र नमबर 6 खब आट प्रतेक्षे मा सिफारीच वायको सा इस अगी बसनित को नाम बिर्याटनगर को मेर मा पनी चर्चा मा थिए एमाले खेलकुद महासं का अधक्षे समेत रहेका बसनित राष्टिय यूबासं नेपाल का पूर्व उपाधक्षे समेत होन उनले पसिलो समय मोरंग मा राजनितिक प्रभाव बढ़ावदे लगे का थान संपति सुद्धिकरान अनुचुदार विभागले बिर्याटनगर मा रहेरा गुण्णागर दी मार्फत गोईर करूनी काम बाट आर्थिक लाब लियेको आरोप मा उनी बिरुद्ध मुद्धा चला आयको थिए एदेपी बशनेतले सर्वत्ध अदालत बाट सफाई पाई शके का थान एमाले मात्र हुईन बिबादित अनुखार लाई उमेद्ध्वार सिफारिस करने मा नेपाली कांग्रेस अजय अगारी छा चक्रे मिलनका और का प्रतिशप्रदी गनेश लामा समित 2046 को निर्बाचन मा प्रदेश तवा सदस्य मा लड़े का थी काब्रे बाट पराजित भायका लामा नेपाली कांग्रेस को चवदो महाधी बेशन बाट केंद्रिय सदस्य मा निर्बाचित भायका थान लामालाई कांग्रेसले आगामे निर्भाचन मा काबरेच छेतर नमर एक को प्रधेस्त भाहा खोब आठा उमेद्वार का लागी सिफारीश करे कोछा कांग्रेस पाठी का सभापती शिर्भाहादूर द्योबासंग नजिक रहे का लामा टिकट पाउने मा डोक का सन इस्ते निपाली कांग्रेसले जिवदै मानचाला इटा भटा माँ अलेरा हत्या गरीच को आरुप मा थुनामे रहे का मोंबध अप्ताप आलमलाई सिफारीश करे कोचा हत्या आरूपी आलम लाई नेपाली कांग्रेस ले प्रतिनी देश भा सदस्य प्रत्यक्षे निर्भाचन तरफ उमेद्वार का रुपमा सिफारीश करे कोछा आलम मात्र वहिन नेपाली क्यांग्रेस ले चलचित्र निर्माता रोज जानाले प्युठान प्रदेश खबाट एक नमबर मा नाम सिफारीश करे कोछा राना सहीत तीन जना को नाम सिफारीश करे को भाईपनी टिकट पाउने प्रबल संभावना राना कईछा कही बर्स अगी प्रहरी इंकाउंटर मा मारे का चरी को समुह मा रहेगा राना चेलीबेटी बेज बिखन को आरफ मा छो महीना जेल बसे का थी रानाले थुप्रई पटक पक्राव परेरा सार्मजनिक मुदा खेपी शकेको प्रहरी को तच्छायं कमा छा रात्री कालीन वेवसाई मा आब द रानाले गुण्डा नाहिके संगाको उटबस मा अखुच शंपति कमायको आरू प लागने करसा एसकरी गुण्डा नाहिके संगको उटबस को गंध पहय पसि प्रहरी इले राना मा थी निग्रानी बढ़ायको थी तरह प्रहरीको निग्रानी बाट बचन उनी कांग्रेस प्रभेश करे का थे उने रानाले आगामी निर्वाचर मा सामसत बन्ने चाहाना दिखाय का सन् एसते हत्या अभियग मा दोसी ठाहरीर जेल परीशके का राजु गोर्खाली समेत प्रतिनीती सभा का सदस्य का लागी सिफारीश पायका सन् कांग्रेस सिंदुपाल्चको जिला समितीले उनको नाम सेत्र नमबर दुई बाट प्रतिनीती सभा को उमेद्वार का लागी सिफारीश करे को हो। कांग्रेस महादी बेशन प्रतिनीती समेत रहेका गोर्खाली बालुआ ठेका प्रटा संगे रात्रीकरीन ब्यवसाई मा सम्ड़वाग न थी। टिकापूर हत्या कंडा मा दोसी ठार भाई जिल मा रहेका निलंबीच सामसद रेसम चौधरी बरदिया दुई बाट प्रतिनीती सभा सदस्य उमेद्वार मा सिफारीश पहेका शन। नागरिक उनमुक्ति पाटिले चौधरी लाई सर्व संबत रुपमा उमेद्वार सिफारीश करेकोशा। चौधरी दुईदार चौधर साल को निर्भाचन मा कोईनली बाट निर्भाचीच सामसद होन। नेपाल राजनितिक डन रा ठोग हरुको चारी बनी रायकोशा। पच्छिरो समय यो क्रम अजब बड़े कोशा। यसरी गुण्डा गर्दीको भर्मा राजनिती मा आयका बिहार का पुर्व मुख्यमत्री लालू पुरसाद आधबले तीन कारेकाल सत्ता चलाए। तरह त्यहांका जनतालाई पंद्र बड़्श अंधकार मा राखे। तेसको कही समय मा उधायका मुख्यमत्री नितेश कुमार ले तेही बिहार ले उधारन ये बनाये चमकीलो बनाये। छिमेकी देश को ये उधारन लाई निपाली जनताले वोट हालनों अगीने समझीनों पर्शा। देश लाई उजयालों बनावने या अध्यारों बनावने। तेसको स्विच निपाली जनताको हात माचा।